दोस्तों क्या आप भी उन जिग्यासू लोगों में से हैं जो किसी कमाल के एंजिनिरिंग मावल को देखकर ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि एंजिनिर्ज और साइंटिस्ट ने ये मुम्खिन कैसे कर दिखाया अगर हाँ तो पानी पर बने ये शांदार पुल तो आपका ध्यान पका ही खीचते होंगे कभी नदी पर तो कभी समुंदर के बीच कैसे सैकडों चैलेंजिस से पार पाकर इन नायाव विशालकाय पुलों को बनाया जाता है जानेंगे मिलकर आज की इस खास वीडियो में नमस्कार और स्वागत है आपका तम मिस्टिका लैंड पर एक बार सिर्ट दोस्तों हम सब ये तो जानते ही हैं कि पानी पर बने ये पुल हमारी जीवन का एक एहम हिसा है क्योंकि अगर ये ब्रिज ना होते तो शायद कई गाओं कश्बे और शहर एक दूसरे से कटे ही रहते इन ब्रिजिस की मदद से हम पानी के उपर से निकल कर अपना समय और इंधन दोनों ही बचा लेते हैं लिकिन इतना काम आने के अलावा दुनिया भर में चलती नदी पर बने ऐसे कई ब्रिजिस हैं जो मशूर है खुँछ अपनी एंजीनीरिंग के लिए तो कुछ उनके आखार और कुछ अपनी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस के चलते एंजीनीरिंग डिजाइन के आदार पर पानी पर बनने वाले ये पुल कई तरह के हो सकते हैं किसी भी ब्रिज का निर्मार जगा के आदार पर किया जाता है। एक प्रकार का ब्रिज सबी जगा बनाना संभव नहीं। इसलिए ब्रिज भी जगा के आदार पर ही बनाय जाते हैं। बीम ब्रिज, सस्पेंशन ब्रिज, आर्च ब्रिज, आधी ये कुछ टाइप्स है, पानी पर बनने वाले इन पुलों के, कोई भी पुल तब तक बार सेहन कर सकता है, जब तक उस पर पढ़ने वाला भार, डारेक्ट या फिर इंडारेक्ट तरीके से, जमीन में ट्रांसफर ह एक ब्रिज पर लाखो टन का बार हो सकता है, लेकिन वैं फिर भी मजबूती से खड़ा रहता है, क्योंकि सारा बार खंबो पर टिका होता है, और खंबो से होता हुआ जमीन में चला जाता है, जिससे ब्रिज को कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन दोस्तों, पानी पर बनने को स्थिर रखा जाता है तो कैसे की जाती है इस फाउंडेशन को बनाने की शुरुआत आए समझते हैं तेज बहाव वाले नदियों के ऊपर पिलर खड़ा करने के लिए एंजिनियर सबसे पहले एक स्ट्रक्चर बनाते हैं और उसको बनाते समय पानी की अधिक्तम और नियू बनाई जाती है इस नीव को कॉफर डैम कहते हैं पिलर बनाने के तरीके के हिसाब से कभी कॉफर डैम का स्ट्रक्चर सर्कल में होता है तो कभी स्क्वेर में अब सवाल ये है कि आखिर ये कॉफर डैम बनता कैसे है कॉफर डैम को बनाने के लिए स्टील के लंबे लंबे प पानी के अंदर डाला जाता है ताकि ये उसमें अच्छी तरह से सेट हो जाए इसके बाद मोटर और पंप के जरीए इस पूरे स्ट्रक्चर के अंदर के पानी को बाहर निकाल दिया जाता है जिस वज़े से यहां पर एक सूखी खाली जगा बन जाती है इसी सूखी खाली जैसे समुंदर में बीन बनाने के लिए समुंदर के तल में सबसे पहले कोई ठोस जगा देखते हैं उसकी गहराई मापते हैं इसके बाद उस जगा पर बड़ी-बड़ी मशीनों के द्वारा खड़ा किया जाता है जैसे बोर्वेल बनाते समय करते हैं फिर उस बोर्वेल म अंदर का सारा पानी बाहर निकाला जाता है जिसके बाद उस पाइप में सिमेंट और कॉंक्रीट का मिक्चर बरा जाता है ज़रूरत के हिसाब से एक से ज़्यादा खंबे तयार करके आपस में जोड़ भी सकते हैं जिससे एक मजबूत खंबा तयार हो जाता है। जैसे जैसे खंबे बनते जाते हैं, वैसे वैसे उनके उपर रोल भी तयार की जाती है। जब दो खंबे बनकर तयार हो जाते हैं, तब सबसे पहले बड़ी-बड़ी मशीनों के द्वारा बड़े-बड़े उन खंबों को जोड़ा जाता है और ये सीमेंट कॉंक्रीट के ब्लॉक किसी दूसरी जगा पर तयार होते हैं ब्रिज का आदा काम बाहर कार खाने में किया जाता है और आदा काम समुन्द्र या नदी जहां पर पुल बनाया जा रहा हो वहां बड़े-बड़े सीमेंट के ब्लॉक्स को समुन्द्र में ले जाने के लिए बड़ी-बड़ी शिप्स को काम में लिया जाता है वहाँ पहुँचने के बाद क्रेन के द्वारा इन ब्लॉक्स को उपर उठाया जाता है और फिर step by step ब्रिज का निर्मान किया जाता है वहीं दोस्तों कई situations में floating coffee dams भी बनाया जाते हैं जिसमें या तो उसके नीचे कुछ ऐसी मशीने fit कर दी जाती है जो पानी के उपर तैरती रहती है या फिर जहाज की मदद से इन्हें एक जगा से दूसरी जगा ले जाया जाता है जिसके बाद इन्हें rotate करके पानी के अंदर डाल लिया जाता है दोस्तों इस पूरी प्रक्रिया में काफी समय लगता है और ये काम थोड़ा खतरनाक भी होता है लेकिन दोस्तों जितने भी लोग इस तरह के काम में लगे होते हैं वो काफी professional होते हैं चाहे वो worker हो या फिर engineers सभी को इन कामों का काफी अनुभव होता है जिसके बाद ही उन्हें ऐसे जटिल प्रोजेक्ट्स पर काम करने के लिए बेजा जाता है क्योंकि अगर ये bridge किसी नौसिखिये द्वारा बनाये जाएं तो उसका खामियाजा कई लोगों की मौद से बुगतना पड़ सकता है अब हमारे अपने ही देश के मुंबई शहर में स्थित वांदरा वरली सीलिंग को ही ले ली जिए इस 5.6 किलोमीटर लंबे स्टील के स्ट्रक्चर को एंजिनिरिंग का बहतरीन नमूना कह जाता है लेकिन पानी के उपर इसे बनाना आसान नहीं था ये एक बहुत ही लंबा और चुनौती बरा सफर था जिसे 11 सालों की अतक मेहनत और लगबग पौने 2 लाग करोड के खर्च के बाद हमारे एंजिनिर्स ने पूरा कर दिखाया तो दोस्तों अब तक तो आप समझ ही चुके होंगे कि इस तरह के ब्रिज बनाने में इतने पैसे क्यों खर्च होते हैं ऐसे में ब्रिज बनाने में खर्च के साथ साथ काफी समय भी लग जाता है लेकिन इसके बावजूद भी कई बार ब्रिज फेल हो जाते हैं इस चीज से बचने के लिए प्रॉपर तरीके से ब्रिज बनाना बहुत जरूरी होता है और ऐसे में वो सबी एतियात बरते जाते हैं जो जरूरी हो तो दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपने पानी पर बनने वाले इन ब्रिजिस के बारे में कुछ नया और इंटरस्टिंग तो जरूर जाना होगा इसलिए इस वीडियो को खुद तक सीमित न रखें और शेयर करें इस अद्बुत नॉलेज को अपने दूस्तों और रिश्तेदारों के साथ